हेलो एवरीवन, आज Aldehyde एंड कीटोन में Oxidation of Aldehyde के साथ साथ Halogenation of enolizable Ketones के बारे में अध्ययन करेंगे। फर्स्ट पॉइंट अपना Oxidation of Aldehyde. इसमें फर्स्ट पॉइंट है टोलेन रिएजेंट। टोलेन रिएजेंट है, उसमें एक्टिव स्पीसीज है वो di amine silver first ion है या सिल्वर वन आयन है। टोलेन रिएजेंट होता है वो सिल्वर नाइट्रेट और अमोनियम हाइड्रोक्साइड का मिक्सचर होता है, या कहूँ अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट होता है। इसमें जब डाई एमीन सिल्वर फर्स्ट आयन की रिएक्शन एरोमेटिक के साथ साथ एलिफेटिक Aldehyde की रिएक्शन करवाएं, और वो भी कौन से मीडियम में, बेसिक मीडियम में, तो एसिड सॉल्ट प्राप्त होता है तथा सिल्वर मिरर या कहूँ दर्पण प्रतिबिंब रूप सिल्वर जो है पीपीटी के रूप में प्राप्त होती है। इस रिएक्शन में जो ग्रे पीपीटी आती है स्टार्टिंग में वो Ag2O की वजह से होती है। उसका अर्थ यह नहीं है कि जो टोलेन रिएजेंट की एक्टिव स्पीसीज है उसने Aldehyde को कार्बोक्सिलिक सॉल्ट में कन्वर्ट कर दिया। तो कई बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है टोलेन रिएजेंट में एक्टिव स्पीसीज कौन सी है, AgNH3 की टू प्लस, जो कि एक कॉम्प्लेक्स आयन के रूप में होती है। जो टोलेन रिएजेंट की रिएक्शन है वो बेसिक मीडियम में संपन्न होती है और एरोमेटिक के साथ साथ एलिफेटिक जो Aldehyde है वो किस में कन्वर्ट होता है, कार्बोक्सिलिक सॉल्ट में। तो इसका मतलब टोलेन रिएजेंट है वो Aldehyde के लिए स्पेसिफिक होता है, कीटोन के साथ रिएक्शन नहीं करता। इसका मतलब Aldehyde और कीटोन को डिफ्रेंशिएट करना हो तो टोलेन रिएजेंट की हेल्प ली जाती है।
आगे है Fehling solution. Fehling solution A है वो कॉपर सल्फेट का बेसिक सॉल्यूशन होता है, जबकि फेलिंग सॉल्यूशन बी में कॉपर सल्फेट के बेसिक सॉल्यूशन के साथ साथ Rochelle salt sodium potassium tartrate मिला दिया जाए तो फेलिंग सॉल्यूशन बी प्राप्त होता है। फेलिंग सॉल्यूशन है वो एरोमेटिक Aldehyde के साथ रिएक्शन नहीं करता, केवल एलिफेटिक Aldehyde के साथ रिएक्शन करता है। Copper salt, basic medium, aldehyde है वो कार्बोक्सिलिक सॉल्ट में कन्वर्ट हो जाता है और एक रेड रेड पीपीटी प्राप्त होती है क्यूप्रस ऑक्साइड की। आगे है Halogenation of enolizable ketone. Enolizable अपन ने पिछले वीडियो में पढ़ा था कि कैनिजारो रिएक्शन है, उसमें Aldehyde है वो नॉन इनोलाइजेबल होना चाहिए, जबकि यहाँ है वो क्या होना चाहिए, इनोलाइजेबल। इनोलाइजेबल का मतलब अल्फा कार्बन पर हाइड्रोजन प्रेजेंट होना चाहिए। ये हाइड्रोजन है इस कार्बोनिल के साथ कीटोइनॉल टोटोमेरिज्म शो करता है और वहां से हेलोजिनेशन होता है। या मैं कहूं कि अल्फा कार्बन से हाइड्रोजन को हटाना है और किसको जोड़ना है, हेलोजन को। इसके लिए दो मैकेनिज्म है, एसिड कैटेलाइज्ड और बेस कैटेलाइज्ड। एसिड कैटेलाइज्ड में ये जो ऑक्सीजन का लोन पेयर है इस प्रोटॉन को एक्सेप्ट करेगा, यहां से कौन निकल जाएगा, Cl, ये रहा। अब सुनना, ये जो Cl negative था वो अल्फा कार्बन पर प्रेजेंट एसिडिक प्रोटॉन को पिकअप करेगा या ऑब्स्ट्रक्ट करेगा। यहां से इस कार्बन और कार्बन के बीच में कौन सा बॉन्ड आ जाएगा, डबल बॉन्ड आ जाएगा, और ये पाई इलेक्ट्रॉन O की ओर या ऑक्सीजन की ओर मूव करेंगे और किस में कन्वर्ट हो जाएगा, OH में। अब सुनना, तो इसका मतलब यहां से कौन निकल गया, HCl, और यहां कौन बन गया, इनोल। तो इसका मतलब एसिड कैटेलाइज्ड हेलोजिनेशन होता है तो न्यूक्लियोफाइल के रूप में कौन होता है, इनोल। अब ध्यान से सुनना, ये हाइड्रोजन यहां से फिर मूव किया और ये कार्बन है इस हेलोजन पर न्यूक्लियोफाइल के रूप में कार्य किया और ये यहां से निकल गया। इसका मतलब ये रिएक्शन हो गई न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। इसमें अब आप ये कह सकते हो कि सर ये रिएक्शन हुई तो यहाँ क्यों ये इलेक्ट्रॉन इधर की ओर मूव क्यों किए, ये ऑक्सीजन ही तो रिएक्शन कर सकता था। इसलिए क्योंकि ऑक्सीजन और कार्बन में ऑक्सीजन और कार्बन में न्यूक्लियोफिलिसिटी है वो किसकी ज़्यादा है? कार्बन की, क्योंकि सॉफ्ट नेचर है, अपना लोन पेयर इजीली डोनेट कर देता है कंपेरेटिवली ऑक्सीजन के। तो यहाँ इस कंडीशन में इस कार्बन पर हेलोजन जुड़ गया और ये जो हाइड्रो हेलोजन यहाँ से रिमूव हुआ था वो हेलोजन नेगेटिव के रूप में इस प्रोटॉन को पिकअप कर लेगा और किसके रूप में निकल जाएगा? HX। इसका मतलब अल्फा हेलोकीटोन प्राप्त हुआ है। अब दूसरा है बेस कैटेलाइज्ड हेलोजिनेशन। तो पहले कौन सी रिएक्शन? एसिड बेस, जो अपन ने कहां पढ़ी थी? एल्डोल। ये प्रोटॉन पिकअप होने के बाद में ये इलेक्ट्रॉन इधर इसके साथ डिलोकलाइज्ड होंगे और एक रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेगी। ये ये इलेक्ट्रॉन इधर, ये इलेक्ट्रॉन इधर, ये कार्बन कार्बन बीच पाई बॉन्ड, फिर ऑक्सीजन को साथ नेगेटिव। फिर वही ध्यान से सुनना, ये इलेक्ट्रॉन इधर और ये इलेक्ट्रॉन इधर, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। ऑक्सीजन और कार्बन में न्यूक्लियोफिलिसिटी किसकी ज़्यादा है? कार्बन की, इसलिए ये हेलोजन है वो किसके ऊपर जुड़ गया? कार्बन पर, और अक्ष पर कौन सा चार्ज आ गया? नेगेटिव चार्ज। इसका मतलब ये रिएक्शन है वो कौन से मीडियम में थी? बेसिक। और बेसिक मीडियम में अपना जो न्यूक्लियोफाइल होता है वो किसके रूप में होता है? इनोलेट आयन के रूप में, जो कि एसिडिक मीडियम में इनोल। और बेस कैटलाइज जो हेलोजिनेशन है इसमें भी अल्फा हेलो कीटोन प्राप्त हुआ। इसका मतलब इन दोनों हो एसिड और बेस कैटलाइज्ड हेलोजिनेशन में सबसे पहले एसिड कैटेलाइज्ड जब भी रिएक्शन होगी, मैं पहले बेस कैटेलाइज्ड बता देता हूँ। बेस कैटेलाइज्ड सबसे पहले एसिड बेस रिएक्शन होगी, अल्फा कार्बन नेगेटिव चार्ज होगा और उससे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेगी जो जिससे क्या बनेगा? Enolate ion. Enolate ion में ऑक्सीजन और कार्बन में कार्बन की न्यूक्लियोफिलिसिटी ज़्यादा होने के कारण ये जो ऑक्सीजन लोन पेयर है इधर डिलोकलाइज्ड होगा, यहाँ कार्बन पर नेगेटिव चार्ज जो कि न्यूक्लियोफाइल के रूप में इस हेलोजन पर जुड़ेगा, ये ग्रुप निकल जाएगा, इसका मतलब न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। जबकि एसिडिक मीडियम में क्या था कि सबसे पहले एसिड बेस रिएक्शन थी, इसने प्रोटॉन को पिकअप किया और अक्स अक्स नेगेटिव कह दूं या सीएल नेगेटिव, ये सीएल नेगेटिव अल्फा कार्बन के प्रोटॉन को पिकअप करता है, जबकि बेस कैटेलाइज्ड में सबसे पहले ये रिएक्शन हुई थी। ये प्रोटॉन पिकअप किया और ये इलेक्ट्रॉन इधर आए, सॉरी इस प्रोटॉन को पिकअप किया, ये इलेक्ट्रॉन इधर आए और ये इलेक्ट्रॉन इधर, इससे इनोल बना, जो कि बेस कैटेलाइज्ड में क्या बनता है, इनोलेट। और ये इनोलेट वाली जी है, ये जो प्रोटॉन है वो अपना इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन को डोनेट करेगा, ऑक्सीजन के इलेक्ट्रॉन कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में डिलोकलाइज्ड होंगे, और यहाँ कार्बन और कार्बन के इलेक्ट्रॉन इस कार्बन पर डिलोकलाइज होंगे तो नेगेटिव चार्ज आएगा। ये जो नेगेटिव चार्ज युक्त न्यूक्लियोफाइल है इस पर अटैक करेगा और रिएक्शन हो जाएगी न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। इससे क्या प्राप्त होगा, अल्फा हेलो कीटोन। इस रिएक्शन और इस रिएक्शन में अंतर यही है कि इसमें एसिड वाली रिएक्शन में इनोल बनता है, बेस वाली में क्या बनता है, इनोलेट, और दोनों में फाइनल प्रोडक्ट क्या प्राप्त होता है, अल्फा हेलो कीटोन। इस वीडियो में कोई भी एग्जाम्पल नहीं सुना, आप मुझसे फिर पूछ सकते हो। थैंक्स।